हेलो एवरीवन, सो हम अपना लेक्चर वन स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आपने लेक्चर ज़ीरो नहीं देखा है तो आप पहले लेक्चर ज़ीरो देखना, वो सिर्फ एक आधे घंटे का लेक्चर है, वो सेशन देख लेना, उसके बाद ही हम ये लेक्चर वन को स्टार्ट, उस लेक्चर वन को स्टार्ट करना आप। तो जो हमारा टॉपिक है GST, goods and services tax, हम इसमें जाने से पहले, इसमें जाने से पहले कुछ बेसिक आइडिया, कुछ बेसिक कंसेप्ट हम समझ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं what is the meaning of tax. देखो, जो पहले दो सेशंस जो होंगे वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आपके कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए। क्या सर इसमें से डायरेक्टली कुछ एग्जाम में आएगा? इसमें डायरेक्टली एग्जाम में आने के चांसेस कम होते हैं, लेकिन अगर ये सारे कंसेप्ट्स अगर आपको समझ में आ गए, सारे टर्म्स अगर आपको समझ में आ गए, तो आपके सारे सेशंस, पूरे सेशंस जो होंगे, जो भी हम डिस्कस करने वाले हैं, वो बहुत स्मूथ जाएंगे। तो ये it's like creating a strong base, तो वो हम स्ट्रॉन्ग बेस क्रिएट कर रहे हैं। तो जीएसटी में जो सबसे पहला वर्ड जो हम समझ लेते हैं, टैक्स का मतलब। देखो, हम यहाँ पे गुड्स का मतलब समझेंगे, हम सर्विसेज का मतलब भी समझेंगे, और अब हम टैक्स का मतलब समझते हैं। हम हर एक वर्ड का मतलब समझेंगे यहाँ पे। इनफैक्ट अगर लेक्चर देखने के बाद आपको ऐसा कुछ लगता है कि सर ये वर्ड तो आपने एक्सप्लेन नहीं किया, भले वो बहुत बेसिक सिंपल सा वर्ड है, आपको अगर ऐसा लगता है कि सर इस वर्ड का मतलब क्या है, तो वो भी आप मुझे डाउट पूछ सकते हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि सर ये वर्ड का मतलब ये होता है क्या, ये मेरा अंडरस्टैंडिंग क्या ये करेक्ट है, तो आप वो भी मुझे डाउट पूछ सकते हो। तो जो टैक्स है वो होता क्या है, जब भी मैं क्वेश्चन आपको पूछूं, आप वीडियो पॉज करके पहले आप खुद से आंसर देने का ट्राई करो, and then let us try to match कि क्या आप उसी डायरेक्शन में सोच रहे थे। और अगर आप कुछ और सोच रहे थे तो आप मुझे वो भी पूछ सकते हो, सर मेरा तो आंसर ये था, मेरे वर्डिंग ये थे, क्या ये करेक्ट है क्या? तो टैक्स जो होता है वो एक मैंडेटरी पेमेंट होता है to government. Mandatory payment to government, mandatory मतलब जरूरी, देना ही पड़ेगा। ओके, ऐसा नहीं है कि मतलब ऑप्शनल है कि गवर्नमेंट ऐसा आके वर्गणी मांग रहा है कि इस बार आपका कितना लिखा हुआ, ऐसा नहीं है, आपको वो पैसा देना ही पड़ेगा गवर्नमेंट को। अगर ऑप्शनल होता, वॉलंटरीली होता, तो इतना झंझट ही क्यों होता, कोई देता नहीं पैसा।
है ना। मैंडेटरी पेमेंट है, इसलिए तो सबको पेन होता है, सबको पिंच फील होता है। वो मैंडेटरी पेमेंट होता है गवर्नमेंट को सर। लेकिन गवर्नमेंट को पैसा देना क्यों है? गवर्नमेंट को हमको पैसा क्यों देना है? गवर्नमेंट को पैसा चाहिए क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट के कुछ बेसिक ऑब्लिगेशंस, कुछ बेसिक उनके जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो फुलफिल करने के लिए उनको पैसे चाहिए होते हैं। Like mandatory payment to government to meet expenditures for social welfare, education, health, infrastructure development, defense, etcetera etcetera. तो ये कुछ बेसिक हम बोल सकते हैं, ये कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती है हमारी जो गवर्नमेंट हमको फुलफिल करके देती है। सोशल वेलफेयर का मतलब क्या होता है? सोशल वेलफेयर मतलब कि जहाँ पे सोसाइटी में कुछ ऐसे लोग हैं जो अंडर प्रिविलेज्ड है, जो अपना खुद का बेसिक रिक्वायरमेंट वाला रिसोर्सेज भी वो मीटअप नहीं कर पा रहे हैं, उनको बेसिक नीड्स भी अपनी वो फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे लोगों के लिए गवर्नमेंट उनको कुछ ना कुछ प्रोवाइड करती है, either at very low cost और एट फ्री ऑफ कॉस्ट। जैसे राशन की दुकान हो गई, वहां पे जो उनको अनाज वगैरह जो मिलता है, ओके, जो राइस मिलता है, केरोसिन मिलता है, शुगर मिलता है, वो बहुत ही लोअर रेट पे मिलता है। लेकिन गवर्नमेंट को तो उसके लिए पूरे रेट पे पैसे खर्च करने पड़ते हैं, तो गवर्नमेंट को तो पैसे चाहिए ना। अब जैसे मान लो हम रेलवेज में ट्रैवल करते हैं, समझो जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम मुंबई में लोकल ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं, तो अगर हम मुंबई में लोकल ट्रेन में ट्रैवल करें तो एक स्टेशन से नेक्स्ट स्टेशन जाने के लिए सिर्फ पाँच रुपये का टिकट होता है। ये अगर हम कॉस्ट के हिसाब से देखेंगे तो वो पाँच रुपये टिकट एक्चुअली इफेक्टिव है ही नहीं। अगर यही किसी प्राइवेट कंपनी को दिया जाए तो उस पर कम से कम पच्चीस से पचास रुपये का टिकट हो जाएगा। लेकिन गवर्नमेंट जो है उनको रेलवे चलाने का उनका ऑब्जेक्टिव पैसा कमाना है ही नहीं, उनका ऑब्जेक्टिव है पब्लिक को सर्विस प्रोवाइड करना। लेकिन पैसे तो लगेंगे, क्योंकि जब रेलवेज ये अपना काम किसी थर्ड पार्टी से करवाएगा तो उनको तो पूरे पैसे देने पड़ेंगे।
तो वो गवर्नमेंट पैसे लेंगे कहाँ से? तो टैक्सेस के फॉर्म पे लेंगे। तो टैक्सेस के फॉर्म से गवर्नमेंट पैसे ले रही है और सोशल वेलफेयर के रिक्वायरमेंट के लिए पैसे खर्च कर रहे हैं। जैसे गवर्नमेंट को बहुत सारी स्कीम्स वगैरह जो चलाते हैं, जैसे उज्ज्वला योजना स्कीम, तो स्वच्छ भारत अभियान जब चलाया था उसके जो मार्केटिंग वगैरह के लिए जो कॉस्ट लगती है, इस पर जब पैसे लगते हैं तो उस पर वो लोग गवर्नमेंट खर्चा करते हैं। एजुकेशन सेक्टर, हेल्थ सेक्टर, ये ऐसे सेक्टर है जहाँ पे एक्चुअली में अभी भी बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। I don't think कि अब यहाँ पे पैसे कम पड़ रहे हैं, इंटेंट जो है वो और होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं मतलब आ, मैं उस दिन हमारे एजुकेशन सेक्टर को बहुत अच्छा मानूँगा जब हर एक पर्सन गवर्नमेंट स्कूल में अपने बच्चों का एडमिशन करवाएगा रादर देन प्राइवेट स्कूल। आज गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन सिर्फ वही लोग करवाते हैं जो प्राइवेट स्कूल अफोर्ड नहीं कर पाते और वही सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन करवाते हैं। तो जिस दिन ऐसा हो जाएगा कि लोग बाय चॉइस गवर्नमेंट स्कूल में जाएंगे, उस दिन मैं मानूंगा कि यस, एजुकेशन सेक्टर जो है वो डेवलप हो चुका है। सिमिलरली हेल्थ सेक्टर, अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में लोग by choice admission I mean admit होंगे, okay, मेरा राहुल गांधी हो गया। अच्छा, मैं अगर कभी भी बीच में कुछ पॉलिटिकल जोक मारूँ तो I do not endorse any political party, just एक इंस्टेंट का भी हो सकता है या ऐसे ह्यूमर के लिए हम लोग उसको ऐड करके बोल देते हैं, ओके, तो डोंट फील ऑफेंडेड। तो हेल्थ की अगर हम बात करें तो जिस दिन हम गवर्नमेंट हॉस्पिटल में बाई चॉइस अगर एडमिट होने जाते हैं, मतलब बाई चॉइस मतलब ऐसे बाई चॉइस बीमार नहीं हो रहे, लेकिन बीमार होने के बाद हम प्राइवेट और गवर्नमेंट में से बाई चॉइस गवर्नमेंट को हम सेलेक्ट करते हैं, इरिस्पेक्टिव ऑफ हमारे पास कितना ही पैसा क्यों ना हो, तो हम मानेंगे कि यस हेल्थ सेक्टर जो है वो इम्प्रूव हो चुका है। तो इसमें अभी भी बहुत स्कोप बाकी है, बहुत स्कोप बाकी है और इसमें हमको बहुत बड़ी जर्नी अभी भी कवर करनी है। Infrastructure development, yes infrastructure development जो है उसका स्पीड जो है वो तो बहुत बड़ा है। जो नितिन गडकरी जी है वो जब से उन्होंने अपने इस काम को संभाला है वो बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, इसमें दिख के भी आ रहा है वो। हाँ yes, you may not agree with me, मतलब हो सकता है कि कभी कभी आप बोलोगे सर हमारे एरिया में आके देखो रोड्स नहीं बन रहे ऐसा सर, तो वो होंगे, बट येस ओवरऑल अगर आप इंडिया में देखोगे तो रोड्स जो है वो बहुत तेज़ी से बन रहे हैं। डिफेंस, डिफेंस ऑब्वियसली मतलब, और खास करके इंडिया जैसी कंट्री को जहाँ पे इतने सारे ब्यूटीफुल और प्यारे नेबर्स हो, ओके, हर जगह से, तो हमको डिफेंस पे खर्च करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो इसके लिए भी पैसे चाहिए। तो गवर्नमेंट को ये सब पैसे चाहिए होते हैं और इसीलिए हम ये पेमेंट गवर्नमेंट को करते हैं। ये मैंडेटरी पेमेंट है। पर सर ये किसने डिसाइड किया कि ये पेमेंट देना होगा? किसने डिसाइड किया कितना पेमेंट देना होगा? ओके, मतलब पहली बात, कौन डिसाइड कर रहा है ये ये पेमेंट देना होगा? कौन डिसाइड कर रहा है कि कौन कौन पेमेंट देगा? कौन डिसाइड कर रहा है कितना पेमेंट देगा? तो अब इसके ऊपर अगर हम समझे तो आर्टिकल 265 of our constitution, article 265 of our constitution says that no tax shall be levied and collected except by authority of law, except by authority of law. तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे संविधान का आर्टिकल 265 ये बोलता है कि कोई भी टैक्स लेवी या कलेक्ट नहीं हो सकता except by authority of law. Sir इसमें तो बहुत सारे वर्ड्स आ गए जहां पे हमको डिस्कशन करना पड़ेगा। लॉ क्या होता है, अथॉरिटी क्या होता है, लेविड का मतलब क्या होता है, कलेक्टेड का मतलब क्या होता है। देखो जब भी मैं डिस्कशन करूंगा मैं ये मान के चलूंगा कि ये सब वर्ड्स आपने पहली बार सुने। अगर आपने पहले से सुन के रखे तो आप और उसको एंडोर्स कर सकते हो, और नहीं सुने तो ऑब्वियसली ये तो हमको समझना ही है। तो क्या लगता है आपको लेविड का मतलब क्या होता है? लेविड का मतलब होता है चार्ज करना, टू चार्ज और इम्पोज, टू चार्ज और इम्पोज। लेविड का मतलब होता है टू चार्ज और इम्पोज। कलेक्टेड का मतलब होता है कलेक्शन करना या रिकवरी करना।
कलेक्शन करना या रिकवरी करना। तो कलेक्शन और रिकवरी में क्या फर्क होता है? What is difference between collection and recovery? Collection और रिकवरी में फर्क होता है, अगर टैक्स पेयर खुद से जाके पैसे दे दे, टैक्स पेयर खुद से जाके पैसे दे दे, उसको बोलते हैं collection, collection by the authority. और अगर टैक्स पेयर पैसे नहीं दे रहा है, छुपा रहा है, पैसे नहीं दे रहा है, ऑफिसर आके बोलता है वो भाई पैसे देने पड़ेंगे, निकालो निकालो पैसा निकालो, वसूली भाई, वसूली करके जाते हैं, that is recovery, that is recovery. Inter level पे आप मोस्टली कलेक्शन के बारे में ही पढ़ोगे, चाहे वो इनकम टैक्स हो या जीएसटी हो, मतलब कि कब तक पैसे देने होते हैं, कितने पैसे देने होते हैं, कैसे कैलकुलेशन करेंगे, वो सब हम पढ़ेंगे, रिटर्न फाइल कैसे करना होता है। आप फाइनल लेवल पे ये वाले पार्ट को भी पढ़ोगे कि अगर कोई पैसे की चोरी कर रहा है, पैसे नहीं दे रहा है, रिटर्न फाइल नहीं कर रहा है, तो फिर उससे कैसे रिकवरी किया जाएगा। अथॉरिटी, अथॉरिटी का मतलब क्या होता है? हु इज द अथॉरिटी? किसके पास पावर है, किसके पास पावर है लॉ को लेके आने की, किसके पास पावर होता है लॉ को लेके आने की, या फिर टैक्स रिलेटेड लॉज जो है, टैक्स रिलेटेड लॉज जो है वो किसके पास पावर होते हैं। जैसे मैंने बोला था जब भी हम कुछ डिस्कशन करेंगे, अगर आपको लगता है, अगर आपको लगता है कि इसका आंसर आपको देना है, पॉज करो, खुद से आंसर देखो, सोचो, लिख के रखो और फिर आप वापस से वीडियो को ऑन कर दो। तो जो अथॉरिटी है, अगर आपका आंसर है कि सर टैक्स है ना लेवी कर सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, नहीं, ये बहुत ही लेमैन्स आंसर है। यस, जब भी हम डिस्कशन करते हैं हम इसी के बारे में बात करते हैं, लेमैन्स आंसर हो गया ये। लेकिन अगर आपका आंसर है sir parliament and state legislature, perfect, आप बहुत सही जा रहे हो। Parliament and state legislature, authority जो है यूनियन लेवल पे पार्लियामेंट है और स्टेट लेवल पे स्टेट लेजिस्लेचर है। पार्लियामेंट की जब हम बात कर रहे हैं, मतलब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे लोकसभा, राज्यसभा। स्टेट लेजिस्लेचर की जब हम बात कर रहे हैं, मतलब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं विधानसभा। जैसे पार्लियामेंट में there are two houses, state legislature में ना कुछ स्टेट में सिंगल हाउस है, कुछ स्टेट में दो हाउस है, जैसे विधानसभा है, विधानसभा, विधान परिषद, और कुछ अलग अलग स्टेट्स में कुछ थोड़ा बहुत अलग वर्डिंग से भी बोलते हैं। तो आपके स्टेट्स में क्या है वो भी आप मुझे बता सकते हो ऐसे। तो इनके पास ये पावर है लॉ को लेके आने की, इनके पास ये पावर होती है लॉ को लेके आने की। तो लॉ को लेके आना, लॉ होता क्या है, व्हाट इज लॉ, और लॉ आता कैसे है?
चलो पहले लॉ को क्वेश्चन का आंसर को एड्रेस करने से पहले पहले हम इन दोनों क्वेश्चन पे देख लेते हैं, पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर, इनके ऊपर हम देख लेते हैं। इनके पास ये पावर आई कहाँ से? आर्टिकल 245, आर्टिकल 245 से इनके पास ये पावर आई। आर्टिकल 245 में लिखा है parliament shall have the power to make laws for whole of India और any part of it, and state legislature shall have the power to make laws for whole of state or any part of it, or any part of. जब आप लेक्चर देख रहे हो तो आप साथ-साथ में नोट्स बनाते जाओ, राइटिंग बहुत ज़रूरी है। मतलब ये जो लेक्चर है, मैं ये आई मीन जो ये जो रनिंग नोट्स होंगे मेरे, वो मैं हर लेक्चर के साथ मैं अवेलेबल तो कर ही दूँगा, लेकिन आप जब तक खुद से नहीं लिखोगे तब तक वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगा। तो आप साथ-साथ में लिख सकते हो या होने के बाद आप वीडियो पॉज करके फिर देख के लिख सकते हो, बट लिखना ज़रूरी है। तो आर्टिकल 245 पार्लियामेंट, इंडिया के पास पावर, पूरे इंडिया में लॉ बनाने का पावर है, स्टेट लेजिस्लेचर और पूरे स्टेट में लॉ बनाने का पावर है। सर लेकिन आप बोल रहे हो स्टेट लेजिस्लेचर का पावर स्टेट में, जैसे महाराष्ट्र में जो है वो महाराष्ट्र जो विधानसभा है उनके पास पावर है और पार्लियामेंट का पावर है इंडिया में या किसी भी पार्ट में। तो सर जो महाराष्ट्र है वो इंडिया में आता है ना, मतलब महाराष्ट्र में लॉ बनाने का पावर महाराष्ट्र विधानसभा के पास तो है ही है और पार्लियामेंट के पास भी है, हाँ दोनों के पास है। तो सर ये तो फिर कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, वो लॉ बना देंगे, मतलब महाराष्ट्र स्टेट असेंबली कुछ बोलेगा, पार्लियामेंट कुछ बोलेगा, कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा। तो फिर इसमें तो मतलब स्टेट्स का और पार्लियामेंट का जो कॉन्ट्रडिक्शन हो रहा है वो कैसे होगा? देखो एक आर्टिकल 254 है। आर्टिकल 254 बताता है सुप्रीमेसी ऑफ लॉ कि अगर किसी एक मैटर पे, किसी एक ही मैटर पे अगर पार्लियामेंट का भी लॉ आता है और स्टेट का भी लॉ आता है और दोनों कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं एक दूसरे से, तो पार्लियामेंट का लॉ प्रिवेल करेगा। अच्छा, पार्लियामेंट का लॉ प्रिवेल करेगा, ओके। तो सर फिर तो स्टेट लॉ का मतलब ही नहीं हुआ ना, ये तो स्टेट लॉ का मतलब ही नहीं हुआ। एंड, uh, मान लो स्टेट में किसी और पार्टी की गवर्नमेंट है और स्टेट, uh, सेंट्रल में किसी और पार्टी की गवर्नमेंट है, तो ऐसे केसेस में, ऐसे केस में अगर हम देखेंगे फिर वो जो सेंट्रल में गवर्नमेंट है वो स्टेट गवर्नमेंट को फंक्शन ही नहीं करने देंगे। जब भी वो कुछ लॉ लेके आएँगे, कुछ अलग से कॉन्ट्राडिक्ट लॉ लेके आ जाएंगे, बोलेंगे आर्टिकल 254 देखो हमने पहले बोला था कि हमारा लॉ चलेगा।
तो ये तो बराबर नहीं हुआ ना फिर। अब यहाँ पे समझो, देखो जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया ना उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के बारे में सोच कर, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अगर आप पढ़ोगे इतना ब्यूटीफुली डिजाइंड है, उसमें कुछ चीज़ें छोड़ के जहाँ पे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है ऑब्वियसली, बहुत ज़बरदस्त उन्होंने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। अब आर्टिकल 246 जो है वो बात करता है डिस्ट्रीब्यूशन की, distribution of power and obligation. मतलब जो लॉ बनाना है तो आर्टिकल 246 में बना बोल दिया है कि भाई पार्लियामेंट के पास कौन से कौन से एंट्रीज होंगी, कौन से कौन से मैटर्स होंगे जो पार्लियामेंट के हाथ में, और कौन से कौन से जो होंगे वो स्टेट के हाथ में। तो जो स्टेट के मैटर्स उसमें सिर्फ स्टेट लॉ बनाएगा, जो पार्लियामेंट है उसमें सिर्फ पार्लियामेंट लॉ बनाएगा, और दोनों एक दूसरे से मिक्स नहीं होंगे। आर्टिकल 246 में सेवेंथ शेड्यूल में we have list 1, list 2 and list 3। अब लिस्ट 1 में है एंट्री 82 जो इनकम टैक्स के बारे में है, taxes on income other than agriculture income, और एंट्री 46 है टैक्सेस ऑन एग्रीकल्चर इनकम। तो ये इनकम टैक्स के बारे में, मतलब एंट्री 82 से ही पार्लियामेंट को पावर मिलता है इनकम टैक्स एक्ट जो है वो लेके आने का। तो ये जो पोर्शन है ये आप इनकम टैक्स में पढ़ोगे। एंट्री 83 कस्टम ड्यूटी या ड्यूटीज ऑफ कस्टम, ये आप मुझसे ही पढ़ोगे फाइनल में। This part of CA final indirect taxation, वहां पे आप मुझसे ही पढ़ोगे, लेकिन फाइनल में, अभी इंटर में नहीं है हमारे सिलेबस में। यस, अगर आप, अ, सी ए में कर रहे हो या सी एस कर रहे हो तो वो आप, अ, कस्टम जो है वो पढ़ोगे ऐसा।
Entry 84, entry 84 central excise duty है। तो ये एंट्री 84 वगैरह के बारे में हम डिस्कस करेंगे कुछ टाइम के बाद, जब हम पढ़ेंगे ना कि पहले कौन से टैक्सेस थे, उस पर क्या प्रॉब्लम थी, क्या ज़रूरत पड़ी कि जीएसटी लेके आने की, जीएसटी लेके आने के बाद वो टैक्सेस का क्या हुआ, वो पूरा सिनेरियो हम डिस्कस करेंगे। तो हमारा पूरा एक लेक्चर जाएगा, तो हम उसमें और डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो लिस्ट थ्री में जो है वो, लिस्ट टू में जो है वो हमारा स्टेट का पावर है, इसलिए इसको हम बोलते हैं यूनियन लिस्ट और इसको हम बोलते हैं स्टेट लिस्ट। इसको हम क्या बोलते हैं? State list. लिस्ट थ्री जो है वो कंकरेंट लिस्ट है। सर कंकरेंट लिस्ट मतलब ऐसा दोनों के पास पावर है? हाँ, दोनों के पास पावर है सर, मतलब दोनों टैक्सेस इंपोज कर देंगे। यहाँ पे कोई भी टैक्स रिलेटेड मैटर नहीं है, इस लिस्ट में कोई भी टैक्स रिलेटेड मैटर नहीं है। सर यहाँ का कोई एग्जाम्पल दो तो एग्जाम्पल है एजुकेशन। तो एग्जाम्पल क्या आ जाएगा? एजुकेशन। जैसे अगर आप देखोगे आपके स्टेट में आपको दिखेगा स्टेट बोर्ड होंगे और सीबीएसई सेंट्रल बोर्ड्स भी होते हैं। तो जो स्टेट बोर्ड है वो स्टेट ने इंट्रोड्यूस किए, जो सेंट्रल बोर्ड है वो पार्लियामेंट ने इंट्रोड्यूस किए। तो ये दोनों बोर्ड पैरेलली रन कर रहे हैं विदाउट ओवरलैपिंग और डिस्टर्बिंग ईच अदर, दोनों बोर्ड पैरेलली रन कर रहे हैं। तो आर्टिकल 265 में, आर्टिकल 265 में बोला है कि जो टैक्स है वो अथॉरिटी से आएगा। आर्टिकल 245 में बताया कि अथॉरिटी कौन है, और आर्टिकल 246 में उनका डिस्ट्रीब्यूशन बताया। अब आते हैं हम लोग इस पे, लॉ। लॉ जो है वो कैसे बनता है, लॉ किस तरह से बनता है, तो let us try to understand this. Law किस तरह से बनता है। सबसे पहले एक बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है, एक बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है, मतलब अगर मुझे कोई लॉ लेके आना है, ओके, तो पहले मुझे उसका एक ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा, मुझे उसका एक ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा, तो उसको हम बोलेंगे बिल। बिल इंट्रोड्यूस किया जाएगा, बिल जाएगा लोकसभा में। बिल कहाँ पे हम प्रेजेंट करेंगे? लोकसभा में। अगर लोकसभा में रिजेक्ट हो गया, स्टोरी खत्म उधर। लोकसभा में अगर अप्रूव हो गया तो जिस फॉर्म में वो अप्रूव हुआ है उस फॉर्म में वो राज्यसभा में जाएगा। वहां पे वो कहाँ पे जाएगा? राज्यसभा में जाएगा। राज्यसभा में अप्रूव होने के बाद प्रेसिडेंट के पास जाएगा ये, और अगर प्रेसिडेंट का एसेंट मिल जाता है यहाँ पे अगर अप्रूव हो गया तो राज्यसभा में, राज्यसभा में अगर अप्रूव हो गया तो यहाँ पे हमको प्रेसिडेंट का एसेंट चाहिए, और प्रेसिडेंट का एसेंट जैसे ही मिल जाएगा तो उसको हम नोटिफिकेशन के थ्रू, गैजेटेड नोटिफिकेशन के थ्रू हम उसको एक्ट बना देंगे। तो ये होता है एक जर्नी बिल का एक्ट बनने का। तो बिल जो भी है वो लोकसभा में प्रेजेंट होंगे, लोकसभा से राज्यसभा, राज्यसभा से प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट जैसे उसको एसेंट दे देगा तो वो एक्ट बन जाएगा। सर इसमें ये जो बिल जो है, यहां से आपने बताया कि बिल बनाता कौन है, वो ड्राफ्ट कौन बनाता है? तो ड्राफ्ट कौन बनाएगा सर? सेंट्रल गवर्नमेंट बनाता होगा? नहीं सर, सेंट्रल गवर्नमेंट की कंसर्न मिनिस्ट्री बनाती होगी। कंसर्न मिनिस्ट्री का उसमें कंट्रीब्यूशन होता है, लेकिन ये जो बिल होते हैं इसको ड्राफ्ट करने के लिए एक अलग मिनिस्ट्री है, that is ministry of law and justice. Ministry of law and justice ये काम करते हैं। अगर हम टैक्सेशन की बात कर रहे हैं तो विथ फाइनेंस मिनिस्ट्री, और उससे ये बिल ड्राफ्ट होता है। जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है वो अपना एक ड्राफ्ट बना देते, वो बता देते कि हमको इस तरह से, हमको इस तरह से ये पूरा एक्ट लेके आना है, उसमें हमारे ये सारे प्रोविजंस है। Ministry of law and justice का कंट्रीब्यूशन इसमें ये होता है, जो वो ये देखते कि ये पर्टिकुलर प्रोविजंस, कोई भी ऐसा प्रोविजन इसमें इस ड्राफ्ट में ना हो जो किसी और लॉ में, किसी और एक्ट में कॉन्ट्राडिक्ट करता हो, तो उनको उसके ऊपर ध्यान देना होता है। उनका काम ये होता है कि जितने भी बाकी लॉज है वो सब भी एक अलाइनमेंट में चले। तो ये एक जर्नी होती है किसी भी एक्ट को बनने की, किसी भी एक्ट को बनने की एक जर्नी होती है। अब सर ये जो लोकसभा राज्यसभा है ये क्या 365 डेज काम करते? नहीं, ऑब्वियसली नहीं काम करते। इनके कुछ सेशंस होते हैं और जब वो सेशंस खत्म हो जाते हैं उसके बाद जो उनका ब्रेक होता है, जिसको हम रिसेस भी बोलते हैं, तो उस समय ही काम नहीं करते। सर उस समय अगर कोई एक्ट लेके आना है तो, उस समय अगर कोई एक्ट लेके आना है तो, तो रुकना पड़ेगा सेशन आने तक। तो लेकिन अगर इमरजेंसी होगी, जरूरी होगा लेके आना तो, तो सिंपल है। देखो फिर मतलब लोग वो ड्राफ्ट बनाएंगे और फिर बाद में वो बोलेंगे, सारे मेंबर्स को बोलेंगे हम लोग, कौन बोलेगा? मोदी जी बोलेंगे, देखो भाई मैं तीन तक गिन रहा हूँ, आ जाओ, तीन तक गिन रहा हूँ, क्या वन टू थ्री, नहीं आए अब तुम जाओ, अब हम सीधा प्रेसिडेंट के पास जाएंगे। ये वन टू थ्री क्या था? आर्टिकल 123।
आर्टिकल 123 हम बिल जो है वो इस जो इसको स्किप करते हुए हम सीधा प्रेसिडेंट के पास जाएंगे। हम सीधा किधर जाएंगे? प्रेसिडेंट के पास जाएंगे। और प्रेसिडेंट ने अगर एसेंट दे दिया, प्रेसिडेंट ने अगर एसेंट दे दिया तो ये क्या बन जाएगा? एक्ट नहीं बनेगा, ये बन जाएगा ऑर्डिनेंस। ये क्या बन जाएगा? ऑर्डिनेंस। ये बन जाएगा ऑर्डिनेंस। सर ऑर्डिनेंस क्या होता है? ऑर्डिनेंस आप इसको मान के चलो कि एक टेम्पररी लॉ होता है और वो जैसे ही प्रेसिडेंट का एसेंट मिला उस दिन से वो इफेक्टिव हो जाएगा। सर फिर बाद में जब सेशन चालू हुआ तो सेशन चालू हुआ तो सबसे पहले इस ऑर्डिनेंस को प्रेजेंट करना पड़ेगा। मतलब आपको लोकसभा राज्यसभा में इसको अप्रूव तो कराना पड़ेगा, लेकिन जब तक वो नहीं थे तब तक हमने इसको इफेक्टिव कर दिया। सर बाद में अगर लोकसभा राज्यसभा में रिजेक्ट हो गया तो, तो बस फिर वो लॉ खत्म हो जाएगा, वहां पे अप्रूव हो गया तो वो फिर वैसे वो परमानेंट हो जाएगा। मॉडिफाइड फॉर्म में हुआ तो जो मॉडिफाइड फॉर्म है उस फॉर्म में परमानेंट हो जाएगा। तो आर्टिकल 123 होता है जब पार्लियामेंट जो है वो सेशन में नहीं होते और जो बिल है वो सीधा प्रेसिडेंट के पास जाके हम अप्रूव करवा सकते हैं। तो इस तरह से ये हमारा लॉ जो है वो बनता है। अब हम जब टैक्स की बात कर रहे हैं, हमने टैक्स का मतलब तो समझ लिया, but there are two types of taxes, direct tax and indirect tax. Direct tax and indirect tax, दो टाइप के टैक्स होते हैं। अभी जो टैक्सेस है, ये टैक्सेस है, यहाँ पे इन दोनों में फर्क क्या है? डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स में फर्क क्या है? चलो इसको समझते हैं। हो सकता है आपको ये ऑलरेडी मालूम हो, बट फिर भी हम डिस्कस करेंगे इसको। डायरेक्ट टैक्स जो है, यहाँ पे person paying the tax and bearing the burden are same. Person paying the tax and bearing the burden are same. मतलब जो टैक्स पे कर रहा है वही उस बर्डन को बेयर कर रहा है। Person paying the tax and bearing the burden are different. मतलब गवर्नमेंट को टैक्स कोई एक्चुअली कोई और पे कर रहा है, लेकिन ये किसी और के पॉकेट से गया, कोई और बर्डन बेयर कर रहा है, कोई और बर्डन को बेयर कर रहा है। तो उसी से रिलेटेड सेकंड पॉइंट हमारा आ जाता है, burden of tax cannot be shifted. Burden of tax is shifted to end consumer. हमेशा जो एंड कंज्यूमर होता है वही मरता है, उसी के ऊपर सारा बर्डन आता है। Not wider base as compared to IDT. Here we have wider base. Direct pinch is felt. No direct pinch is felt. Tax evasion is easier comparatively. Tax evasion is difficult. Example, income tax. पहले और भी कुछ टैक्स हुआ करते थे, वेल्थ टैक्स, एस्टेट टैक्स वगैरह, वो सब भी अबॉलिश कर दिया। एग्जाम्पल जीएसटी, कस्टम्स। तो ये सब डिफरेंस है। सर आपने ना सब लिख तो दिया है लेकिन ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है। जैसे एक और पॉइंट है, progressive in nature, regressive in nature.
ठीक है, पर लेकिन सर ये है ना समझ में नहीं आ रहा है, इतना सब आपने लिख दिया है ना, ये थोड़ा थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है इसमें। ठीक है, कंफ्यूजन को दूर करते हैं हम लोग। Let us try to understand this with an example. एक सिचुएशन को समझते हैं। एक पर्सन है मिस्टर जेठालाल, इसने कुछ गुड्स परचेज किए, के बाद एक कस्टमर आया मिस्टर अय्यर, लिख लेते प्रॉपर ही, अरे फिर से ऐसा हो गया, मिस्टर अय्यर, के बाद एक कस्टमर आ गया मिस्टर अय्यर। अब जेठालाल ने इसको जो गुड्स के लिए जो प्राइस जो सोच रहा था वो सोच रहा था पच्चीस लाख, पच्चीस लाख में इसको कुछ गुड्स बेच रहा था। तभी यहाँ पे गवर्नमेंट आ गया। ओके, गवर्नमेंट आया, नहीं नहीं मैं बना रहा हूँ पूरा। ओके, गवर्नमेंट आ गया, क्राउन ऐसा, मतलब आप ऐसा पूरा होने तक ऐसा आप कुछ भी इंटरप्रिटेशन मत लेके आओ। Okay, I respect government lot. Government आ गया, गवर्नमेंट ने बोला रुको रुको जेठालाल, तुम कितना पैसा लेने वाले हो? बोला पच्चीस लाख सर। पच्चीस लाख लेने वाले हो, एक काम करो तुम हमारे लिए हिस्से का भी उस पर और अठारह परसेंट ऐड कर लो। अठारह परसेंट सर, यस अठारह परसेंट। पच्चीस लाख का अठारह परसेंट कितना होता है तुम जो मान लो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड होता है, ठीक है मान लो। तो अब जेठालाल ने अय्यर को बोला जो गुड्स है उसका प्राइस twenty nine lakh fifty thousand है इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस। कितना? Twenty nine lakh fifty thousand. तो अब इतना पेमेंट अय्यर ने जेठालाल को दे दिया, twenty nine lakh fifty thousand दे दिया। अब twenty nine lakh fifty thousand में से फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड वहाँ गवर्नमेंट के पास चले गए एज टैक्सेस।
बचे कितने? 25 लैक्स, 25 लाख बचे। उसमें से 10 लाख सप्लायर को देने थे, जो जेठालाल के जो सप्लायर है उसको 10 लाख देने थे, तो सप्लायर को 10 लाख दे दिए। जेठालाल के पास कितने बच गए? 15 लाख। तो जेठालाल के पास 15 लाख का प्रॉफिट हो गया। अब जेठालाल घर पे आया फटाफट फटाफट, उसके पास एक तिजोरी थी, तिजोरी थी, उसमें जेठालाल ने सीधा दया को बुलाया और दया को बोला एकदम धीरे से, बोला ये पैसे लो, इसको तिजोरी में रख दो, चुपके से फटाफट रख दो। दया ने पूछा कितने हैं? जेठालाल ने बोला 15 लाख रुपए। और दया, दया का इमीडिएट रिएक्शन, 15 लाख, हे माँ माता जी। और जैसे ही दया ने जोर से 15 लाख बोला, गवर्नमेंट बोला अरे अरे कुछ सुना मैंने, क्या क्या कितना पैसा है बताओ इधर, कितना पैसा है? जेठालाल गया, बोला सरकार 15 लाख रुपए है। 15 लाख रुपए कहाँ से आए? बोला सरकार वो आपको दिया था ना पैसे पहले, हमने कुछ सामान वामान बेचा था, उस पर आपको टैक्स दिया था, ऑलरेडी दिया है टैक्स, ऐसे कोई चोरी का नहीं, एकदम ईमानदारी का काम है सब। तो उस पर से फिर जो सप्लायर को दे दिया हमने, उसके बाद 15 लाख का फायदा हुआ। बोला फायदा हुआ ना फिर से, पैसा लाओ पैसा लाओ, 2 लाख रुपया देना पड़ेगा, 2 लाख रुपया देना पड़ेगा। अब यहां पे 2 लाख रुपया मान के चलो इनकम टैक्स हो गया, अज्यूम कर लो कि 2 लाख रुपया इनकम टैक्स। अब ये 13 लाख रुपीस जेठालाल के तिजोरी में चले गए। ठीक है, तो ये समझा सब लोगों को सब सिनेरियो। अब इसी एग्जाम्पल का एक और वर्जन देखते हैं। इस बार हमारा जो बिजनेस है वो मिस्टर भिड़े का है।
तो मिस्टर भिड़े जो बिजनेस कर रहा है उसमें ढाई लाख रुपए का वो बिजनेस कर रहा है। गवर्नमेंट ने बोला अरे अरे रुको रुको, हमारे लिए भी फोर्टी फाइव थाउजेंड कलेक्ट कर लेना। तो भिड़े ने फिर से इस बार जेठालाल की तरह प्राइस बता दिया two lakh ninety five thousand including taxes. जो अय्यर ही कस्टमर है सपोज, अय्यर से two lakh ninety five thousand Bhide के पास चला गया। अब जो total two lakh ninety five thousand आए उसमें से फोर्टी फाइव थाउजेंड टैक्स का पैसा गवर्नमेंट को चला गया, ढाई लाख रुपए भिड़े के पास बचे। मान लो एक लाख रुपए सप्लायर के है, भिड़े के पास डेढ़ लाख रुपए बचे। कितने बचे? डेढ़ लाख रुपए बचे। अब जो भिड़े है वो खुद ही एक्साइटमेंट में आ गया। जैसे उसके पास डेढ़ लाख रुपए उसने गिने, डेढ़ लाख रुपए जैसे उसने गिना वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, वो एक्साइटमेंट में आ गया, माधवी डेढ़ लाख आले, डेढ़ लाख आले। और जैसे उसे डेढ़ लाख आले बोले, गवर्नमेंट ने सुन लिया, इधर आओ इधर आओ, हाँ क्या है क्या है बताओ इधर। भिड़े गया, बोला सर मैं एक ईमानदार शिक्षक हूँ, कुछ बेईमानी का काम नहीं कर रहा हूँ। बोला नहीं नहीं वो सब छोड़ो, ईमानदार शिक्षक वगैरह वो सब छोड़ो, पैसे ये कहाँ से आए? बोला सर वो जो बेचा था ना उसमें से देखो आपको टैक्स दिया है, मैं भी एकदम, हम गोकुलधाम वासी है सर, सब ईमानदार लोग हैं, आपको पैसा दे दिया है। अरे हाँ वो पैसा दिया, लेकिन अभी कुछ वापस फायदा हुआ ना? हाँ हाँ सर फायदा हुआ। कितना फायदा हुआ? डेढ़ लाख रुपए। डेढ़ लाख? हाँ नहीं ठीक है ठीक है जाओ, कुछ नहीं चाहिए तुमसे। कुछ नहीं लिया उससे, कुछ भी नहीं लिया। और ये पूरे डेढ़ लाख रुपए भिड़े के तिजोरी में चले गए, पूरे डेढ़ लाख रुपए इसमें चले, उससे कोई टैक्स का पैसा नहीं लिया। अब ये दो एग्जाम्पल से हम समझने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे क्या डिफरेंसेस होते हैं, किस तरह से डिफरेंस होते हैं। जैसे ये फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड की जब बात हुई, जेठालाल का ऑब्जेक्टिव था पच्चीस लाख रुपए लेना, जेठालाल को पच्चीस लाख रुपए लेना था गुड्स के बदले में, लेकिन गवर्नमेंट ने बोला फोर लाख फिफ्टी मेरे को चाहिए, इस ट्रांजैक्शन में फोर लाख फिफ्टी मेरे को चाहिए। तो जेठालाल ने क्या किया, बोला ठीक है, तो फोर लाख फिफ्टी अय्यर के पॉकेट से ले लिया, फोर लाख फिफ्टी अय्यर के पॉकेट से लिया। तो ये जो फोर लाख फिफ्टी जेठालाल ने गवर्नमेंट को पे किया है, ये जेठालाल ने पेमेंट किया है, लेकिन गया किसके पॉकेट से? सर ये अय्यर के पॉकेट से गए। किसके पॉकेट से गए? अय्यर के पॉकेट से गए। तो अब यहाँ पे हमने पढ़ा था person paying the tax and bearing the burden are same income tax में, लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स में दे आर डिफरेंट। यहाँ पे हमारा जेठालाल एंड अय्यर है या फिर भिड़े एंड अय्यर है, ये लोग टैक्स पे करने वाले लोग थे, ये टैक्स बेयर करने वाले लोग थे। इसीलिए हम यहाँ पे बोलते हैं कि जो बर्डन है वो टैक्स का वो शिफ्ट हो जाता है, बर्डन जो है वो टैक्स का शिफ्ट हो जाता है।
अब इसमें कभी भी आपको कोई डायरेक्ट पिंच फील फील नहीं होता है। क्यों? क्योंकि जो पैसा दे रहा है वो अपनी जेब से नहीं दे रहा है, वो दूसरे की जेब से दे रहा है, इसलिए उसको कोई प्रॉब्लम नहीं लगती है। और जिसकी जेब से पैसे जा रहे हैं उसको मालूम ही नहीं कि वो टैक्स भर रहा है। आप जाके एक दस रुपए का चॉकलेट परचेस करते हो, आप जाके एक दस रुपए का अगर चॉकलेट परचेस करते हो तो वो दस रुपए में से कुछ टैक्स का पोर्शन गवर्नमेंट को जाता है। बट आप थोड़ी ना बोलते हो कि नहीं नहीं मैंने ना नौ रुपए का चॉकलेट परचेस का एक रुपया ना टैक्स देना पड़ा, ऐसे आप बोलते हो क्या? नहीं, आपके लिए बस वही चॉकलेट दस रुपए का है, तो आपको कभी वो फील ही नहीं होता कि हम टैक्स पे कर रहे हैं। ये तो जीएसटी आने के बाद लोगों को थोड़ा अवेयरनेस हुआ, क्योंकि जीएसटी जो था वो एक पूरा नेशन वाइड एक रेवोल्यूशन की तरह था। It was one of the biggest transformation, और हर एक पर्सन इसमें इन्वॉल्व हो गया था, चाहे वो समझे ना समझे, चाहे उसमें इन्वॉल्व उसके लिए डायरेक्टली कुछ इम्पैक्ट हो नहीं हो, लेकिन हर एक पर्सन इसमें इन्वॉल्व हो चुका था और इसके वजह से लोगों को थोड़ा अवेयरनेस है। बाकी उसके पहले तो लोग इनडायरेक्ट टैक्स के बारे में ज़्यादा जानते ही नहीं थे, जो बिजनेस में नहीं थे, तो कभी वो पिंच जो है वो फील ही नहीं होता था। देन आप 25 लाख का बिजनेस कर रहे हो या ढाई लाख का बिजनेस कर रहे हो, आपका टैक्स का रेट सेम ही होगा अगर आप सेम प्रोडक्ट पे डील कर रहे हो, रेट ऑफ टैक्स नहीं बदलता है। लेकिन अगर आपने इनकम टैक्स पढ़ा हो अभी तक या नहीं पढ़ा हो तो आप आगे पढ़ोगे कि जो ओल्ड स्कीम जो है उसमें वो जीरो परसेंट टैक्स है, फिर फाइव परसेंट टैक्स है, फिर ट्वेंटी परसेंट टैक्स है, फिर थर्टी परसेंट टैक्स है। जैसे जैसे आप इनकम बढ़ाओगे आपके टैक्स रेट बढ़ते जाते हैं। तो वहां पे जेठालाल को पंद्रह लाख पे दो लाख टैक्स देना पड़ा, लेकिन भिड़े को डेढ़ लाख पे जीरो टैक्स देना पड़ा। तो ये होता है प्रोग्रेसिव इन नेचर, जो जितना अफोर्ड कर सकता है उससे ज्यादा पैसे लो। लेकिन यहां पे आप 25 लाख का बिजनेस करो या ढाई लाख का बिजनेस करो, हम तो अठारह परसेंट ही लेंगे। तो ये होता है रिग्रेसिव इन नेचर। ये क्या होता है? Regressive in nature. Since mister Iyer जब टैक्स अपने जेब से बेयर कर रहा है वो डायरेक्टली फील ही नहीं कर पाता, इसलिए कोई डायरेक्ट पिंच नहीं होता है। और यहाँ पे भी कोई डायरेक्ट पिंच नहीं होता क्योंकि उनके जेब से पैसे नहीं गए। लेकिन ये पंद्रह लाख रुपए जब जेठालाल रखने ही वाला था, उसमें से दो लाख देने पड़े। ये पंद्रह लाख रुपए अब उसके हो गए थे, ये पंद्रह लाख रुपए उसके थे। अब अगर फिर से दो लाख टैक्स मांगा तो क्या जेठालाल अय्यर के पास जा सकता है? अरे नहीं दो लाख और लाओ टैक्स है, नहीं जा सकता। तो ये दो लाख रुपए जो है ये अपनी जेब से भर रहा है, इसलिए यहां पे दिल दुखता है, डायरेक्ट पिंच फील होता है।
पूरे इंडिया में सिर्फ पाँच छः परसेंट लोग रिटर्न फाइल करते हैं और सिर्फ तीन परसेंट के लोग के आसपास टैक्स पे करते हैं एक्चुअली में। लेकिन मतलब पूरे सिर्फ तीन परसेंट लोग टैक्स पे कर रहे हैं, लेकिन लेकिन जब बजट आता है तो स्लैब रेट कितना होना चाहिए इसमें बाकी सब लोग भी हंड्रेड परसेंट लोग डिस्कस कर रहे हैं। मैं सोचता हूँ नाइन्टी सेवन परसेंट लोग का इसमें क्या रोल है, उनको क्या फर्क पड़ रहा है। मान लो अगर आप टैक्स नहीं पे कर रहे हो अभी तो आपको क्या फर्क पड़ता है कि वो स्लैब रेट है वो पांच लाख से सात लाख होना चाहिए, लेकिन नहीं, वो दिख के आता है तो हर कोई उसमें इन्वॉल्व है। सरचार्ज जब ये थर्टी सेवन परसेंट कर दिया था, सरचार्ज जब थर्टी सेवन परसेंट कर दिया था तो इतना डिस्कशन हो रहा था उसमें कि सरचार्ज थर्टी सेवन परसेंट कर दिया, इतना बढ़ा दिया है उन्होंने सरचार्ज। पहले हाईएस्ट पंद्रह परसेंट हुआ करता था, अब उन्होंने पंद्रह, पच्चीस, थर्टी सेवन सब कर दिया है। अरे थर्टी सेवन परसेंट सरचार्ज उसको भरना है जिसका टोटल इनकम पांच करोड़ से ज्यादा होगा, वो भी डिविडेंड कैपिटल गेन्स पे तो पंद्रह परसेंट ही है। उसके अलावा अगर कोई और इनकम होगी पांच करोड़ से ज्यादा होगी तो थर्टी सेवन परसेंट सरचार्ज होगा। यहां पे बाकी लोग क्या डिस्कशन कर रहे हैं, बाकी लोगों को क्या फर्क पड़ रहा है, लेकिन नहीं, वो दिख के आता है। लेकिन अगर यही ऐसा हो कि मोबाइल पे अज्यूम कर लो, मोबाइल पे जीएसटी समझो अठारह परसेंट है और ऐसा हो जाए ट्वेंटी एट परसेंट है, हम देखेंगे, पढ़ेंगे, शायद डिस्कस भी नहीं करेंगे और भूल जाएंगे, और डिस्कस भी करेंगे तो वो मोबाइल कंपनीज को भी प्रॉब्लम होगी। अरे मोबाइल कंपनीज को प्रॉब्लम नहीं होगी, हमारे को प्रॉब्लम होगी, मोबाइल का प्राइस बढ़ जाएगा। लेकिन हम थोड़ा, जब हम लोग अगर चालीस हज़ार का मोबाइल लेने जाते हैं तो हमारे लिए ऐसा होता है कि चालीस हज़ार का मोबाइल लिया है, हम उसमें ऐसा थोड़ा डिस्कशन करते हैं कि हाँ ये कुछ अराउंड थर्टी थ्री थाउजेंड का मोबाइल है और सात हज़ार उसमें टैक्स है। वो बिल में टैक्स दिखेगा तो भी वो हमारे दिमाग में नहीं जाएगा, हमारे दिमाग में ये जाएगा चालीस हज़ार का मोबाइल है। अब यहाँ पे जो भी हमारे पॉइंट्स है, I hope इस एग्जाम्पल से क्लियर हो गए। ये भी देख लेते no wider base as compare to IDT and wider base. जैसे अभी यहाँ पे देखो, चाहे वो जेठालाल के लेवल पे हो या बीडे के लेवल पे हो, इनडायरेक्ट टैक्सेस हर ट्रांजैक्शन में आता है, इनडायरेक्ट टैक्सेस हर ट्रांजैक्शन में आता है। मतलब कोई अगर पच्चीस लाख की खरीदी कर रहा है या कोई ढाई लाख की खरीदी कर रहा हो, लेकिन इनकम टैक्स जो है वो हर एक ट्रांजैक्शन में हर एक पर्सन के लिए नहीं होता है। इनकम टैक्स हर पर्सन के लिए नहीं होता है। मान लो अगर एक फैमिली है जहां पे एक पर्सन जो है पैसे कमा रहा है, एक पर्सन पैसे कमा रहा है और वो भी मान लो टैक्सेबल इनकम जो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है उसके ऊपर कमा रहा है, समझो दस लाख के ऊपर कमा रहा है, तो वो जो एक पर्सन है वो इनकम टैक्स पे करेगा।
लेकिन घर के पाँचों मेंबर्स जो खर्चा कर रहे हैं सबके सब इनडायरेक्ट टैक्स में कंट्रीब्यूटर बनेंगे। जो जितना खर्चा करते जाएगा वो इनडायरेक्ट टैक्स में उतना ज़्यादा कंट्रीब्यूटर बनते जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पे एक वाइडर बेस होता है। तो आई होप इस एग्जाम्पल से अब आपका ये पॉइंट जो है वो क्लियर हो गया होगा। तो आ जाते हैं हम लोग इनडायरेक्ट टैक्स पे। जीएसटी आने की जरूरत क्या थी, जीएसटी लाने की जरूरत क्या थी? जीएसटी इसलिए लेके आने की जरूरत थी क्योंकि जो पहले के जो इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम थे ना उसमें कुछ कमियाँ थी। क्या कमियाँ थी? एक तो बहुत सारे टैक्सेस थे, तो उन सबको मर्ज करके एक सिंगल पॉलिसी लेके आना था। मतलब आपको इसका भी रजिस्ट्रेशन लेना है, इसका भी रजिस्ट्रेशन लेना है, इसका भी रजिस्ट्रेशन लेना है, इसके हिसाब से भी टैक्स कंप्यूट करना है, इसके हिसाब से भी कंप्यूट करना है, इसका भी कंप्यूट करना है, इसका ड्यू डेट अलग होगा, इसका ड्यू डेट अलग अलग होगा, अलग रिटर्न फाइल करना होगा। तो इतने सारे कंप्लायंसेस करने पड़ते थे। लेट्स से अगर कोई एक मैन्युफैक्चरर है और वो सर्विस भी प्रोवाइड करता है तो वो सेंट्रल एक्साइज में रजिस्टर्ड होगा, वैट के लिए रजिस्टर्ड होगा, सर्विस टैक्स के लिए रजिस्टर्ड होगा, सीएसटी नंबर उसके पास होगा, सेंट्रल सेल्स टैक्स नंबर होगा अगर वो इंटरस्टेट भी सेल कर रहा है तो। तो इतने सारे उसको रजिस्ट्रेशन रखने पड़ेंगे और हर एक के कंप्लायंसेस करने पड़ेंगे। तो ऑब्वियसली ये एक बहुत बड़ा चैलेंज हुआ करता था, बहुत बड़ा चैलेंज हुआ करता था। फिर दूसरा, जब मल्टीपल टैक्सेस होते हैं तो हो सकता है कि उन, उन टैक्सेस में कॉन्ट्राडिक्शन हो, एक ही ट्रांजैक्शन पे डबल टैक्सेशन लग रहे हो, या फिर टैक्स के ऊपर टैक्स लग रहा हो, कैस्केडिंग इफेक्ट। और अगर इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिल रहा हो तो उसमें problem, sir input tax rate क्या होता है, ये कैस्केडिंग इफेक्ट क्या होता है ये। देखो, जब टैक्स के ऊपर टैक्स लगता है, मतलब पहले हंड्रेड रुपीज़ का प्राइस है, गुड्स का वैल्यू है, उसके ऊपर टैक्स ए लेवी हुआ एट टेन परसेंट, तो टेन रुपीज़ टोटल एक सौ दस हो गया। अब टैक्स बी लेवी हो रहा है, वो भी ten percent. Now this time it is ten percent not on hundred rupees but ten percent on hundred and ten, तो इलेवन रुपीज़। तो अब ये जो इलेवन रुपीज़ है, इसका टैक्स, ये जो टैक्स लेवी हुआ है ये एक सौ दस पे लेवी हुआ है, इसका मतलब सौ पे भी टेन परसेंट लगा है और दस रुपये पे भी टेन परसेंट लगा है, टैक्स पे टैक्स लगा है। क्या हुआ है यहाँ पे? टैक्स पे टैक्स लगा है। हम इसका एक्चुअल एग्जाम्पल देखेंगे कि किस तरह से टैक्स पे टैक्स लगा करता था। तो क्या अभी भी ऐसा लगता है? अभी ऑलमोस्ट निकल चुका है, मतलब अब सिर्फ वो पॉइंट जीरो वन परसेंट वाला बाकी है, वो मैं बताऊँगा कौन सा बाकी है। तो यहाँ पे पहले टैक्स पे टैक्स लगता था, कैस्केडिंग इफेक्ट होता था। आईटीसी जो नहीं मिलता था वो क्या होता था? मान लो मिस्टर ए उसने मिस्टर बी को गुड्स बेचे सौ रुपये में, इस पे अठारह रुपये टैक्स लेवी किया, एक सौ अठारह रुपये में बेच दिया। मिस्टर बी ने एक सौ अठारह का पेमेंट कर दिया। इसमें से मिस्टर ए जो है वो अठारह रुपये का पेमेंट गवर्नमेंट को कर देगा। मिस्टर बी जो है वो भी बिजनेस पर्सन ही है, रजिस्टर्ड पर्सन है। उसने मिस्टर सी को गुड्स बेचा वन फिफ्टी रुपीज़ में, ट्वेंटी सेवन रुपीज़ टैक्स लेवी कर दिया, वन सेवेंटी सेवन का बिल बनाया। मिस्टर सी ने वन सेवेंटी सेवन जो है वो मिस्टर बी को दे दिया। मिस्टर बी गवर्नमेंट को कितना देगा? मिस्टर बी गवर्नमेंट को कितना देगा? अब यहाँ पे ये हो जाता था कि जब पुराने सिस्टम में कुछ केसेस में ट्वेंटी सेवन पे करना पड़ता था, कुछ केसेस में ट्वेंटी सेवन पे करना पड़ता था, लेकिन जहां पे इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलता है, आईटीसी इनपुट टैक्स क्रेडिट मतलब credit of input tax, credit of input tax. Input tax का मतलब वो टैक्स जो आपने परचेस करते समय ऑलरेडी बेयर कर लिए हैं, क्योंकि जो बायर होता है वो टैक्स को बेयर करता है ना, तो परचेस करते समय ऑलरेडी टैक्स को बेयर कर लिया आपने, उसका आपको अभी क्रेडिट मिलेगा, उसका आपको अभी क्रेडिट मिलेगा। तो ये जो टैक्स है जो मिस्टर बी ने ऑलरेडी बेयर किया है उसका यहाँ पे क्रेडिट मिलेगा और वो सिर्फ नेट नाइन रुपीज पे करेगा। नेट कितना? नाइन रुपीज पे करेगा। ये हम बहुत डिटेल में डिस्कशन करेंगे, इस पे पूरा एक टॉपिक है आईटीसी, और प्लस इसमें हम डिटेल में डिस्कशन अभी भी करेंगे जब हम इसके कंसेप्ट को समझेंगे कि क्या पुराना टैक्स लॉ जो था वो किस तरह से किस तरह से इसमें कमियां थी पुराने इनडायरेक्ट टैक्स लॉज में और क्यों जीएसटी की जरूरत थी। हमारा डिस्कशन इस पे भी होगा कि जो जीएसटी जो है वो लाने में इतना टाइम क्यों लग गया, इतना समय क्यों लग गया जीएसटी लाने में। तो let us try to understand this. अब जो जीएसटी लाने में इतना समय क्यों लग गया, जब मैंने ये बोला, तो जो हमारा जीएसटी था वो सबसे पहले हमने 2000 में इसके बारे में डिस्कशन की थी, हमने 2000 में इसके बारे में डिस्कशन की थी। ओके, तभी जो प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, उन्होंने एक कमेटी को बोला था कि आप हमको एक ड्राफ्ट दे दो कि किस तरह से जीएसटी होना चाहिए, हम जीएसटी को लॉन्च करेंगे। तो सबसे पहले उन्होंने सोचा था कि इसमें जीएसटी होगा। उसके बाद 2006-2007 के बजट में तभी के फाइनेंस मिनिस्टर ने, पी चिदम्बरम ने ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया था कि हम टू थाउजेंड टेन में जीएसटी लॉन्च कर देंगे, हम 2010 में जीएसटी लॉन्च कर देंगे। तो उनका भी ऑब्जेक्टिव यही था जीएसटी लेके आना, बट वो नहीं आ पाए। एंड फाइनली जब 2014 में जब एनडीए गवर्नमेंट आई तो उन्होंने फिर से यही बोला कि हम जीएसटी लेके आएंगे, और जीएसटी लेने आने, आने के लिए उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट्स के जो प्रोसेस है वो स्टार्ट कर दिए। एंड 2017 में फर्स्ट जुलाई 2017, फर्स्ट जुलाई 2017 में जीएसटी लॉन्च हो गया। तो ये जो 2000 से लेके 2017 जो है, जो 17 टैक्सेस को सबस्यूम करके जीएसटी लेके आने का प्रोसेस का 17 साल का जो जर्नी है, वो क्यों 17 साल का जर्नी है, क्यों 17 इयर्स यहाँ पे लग गए, उसको हम लोग को यहाँ पे समझना है। मतलब अगर आप यहाँ पे देखो सर, 2000 में जब जीएसटी लाने की बात की थी तो उस समय एनडीए गवर्नमेंट या बीजेपी गवर्नमेंट थी। 2007 में जब जीएसटी की बात की तो उसमें UPA that is Congress government थी। 2014 में जब वापस जीएसटी की बात की तो फिर से बीजेपी गवर्नमेंट थी। ये दो मेजर नेशनल पार्टीज है इंडिया की, और अगर दोनों ही जीएसटी लेके आना चाहते थे तो फिर जीएसटी को इतना टाइम क्यों लगा? मतलब अगर दोनों ही जीएसटी लेके आना चाहते थे तो, तो ऐसा होना चाहिए था कि भाई जिस दिन जीएसटी की बात की, ड्राफ्ट बनाया और लोकसभा राज्यसभा में उसका डिस्कशन कर रहे और फिर कुछ एक आध पॉइंट को छोड़ के सब एग्री करके फिर जीएसटी आ जाता था। 17 साल क्यों लगे जब दोनों का ही सेम ऑब्जेक्टिव था? उसमें कुछ प्रॉब्लम्स थे, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स थे और वो क्या प्रॉब्लम्स थे उसको कैसे धीरे धीरे ओवरकम किया और किस तरह से जीएसटी इंट्रोड्यूस हुआ, वो हम यहाँ पे अभी पूरा जर्नी को समझेंगे। देखो, सबसे पहला जो प्रॉब्लम था वो जब मैंने आपको लास्ट लेक्चर, जो लेक्चर 0 में हमने बताया था, हम वो वापस यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जीएसटी के लिए स्टेट्स को दो प्रॉब्लम थी, मेजर दो प्रॉब्लम थी, बहुत सारी प्रॉब्लम थी लेकिन हम दो मेजर प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। एक, वो कुछ गुड्स को लेके जीएसटी में आना नहीं चाहते थे। एक तो ऑब्वियसली अल्कोहलिक लिकर और दूसरे देर वर 5 पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, वो जीएसटी में लाने के लिए अभी तैयार नहीं थे। वो जीएसटी में आएंगे लेकिन वो बोलना, वो उनका ये बोलना था कि अभी इसको हमको जीएसटी में नहीं लेके आना, बाद में लेके आएंगे, अभी हम उसके लिए रेडी नहीं है। इसका जो रेवेन्यू है वो फोरगो करने के लिए जो अभी जो स्टेट में मिल रहा है हम वो फोरगो करके जीएसटी में आने में शिफ्ट करने में रेडी नहीं है, बाद में आएंगे प्रॉमिस, अभी नहीं आएंगे लेकिन ठीक है। ये प्रॉब्लम थी। दूसरी प्रॉब्लम थी रेवेन्यू को लेके। समझो अगर कोई स्टेट में अंडर ओल्ड सिस्टम 100 रुपीज का रेवेन्यू था और जीएसटी आने की वजह से वो 110 हो जाता है तो उनको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है।
ये खुश। प्रॉब्लम थी जिनका ओल्ड सिस्टम में रेवेन्यू हंड्रेड था, जीएसटी आने की वजह से अगर नाइन्टी टू हो जाता है, ये लोग दुखी थे, भाई नहीं ये जीएसटी नहीं चाहिए, हमारा नुकसान हो जाएगा ना, स्टेट का नुकसान होगा। तो यहाँ पे ये दो मेजर प्रॉब्लम्स थी और कैसे इसको ओवरकम किया, क्या किस तरह से यहाँ पे उन्होंने डिस्कशन पे लेके आए। Let us try to understand this. सबसे पहले अल्कोहल लिकर की बात करें तो आर्टिकल 366 12 ए में उन्होंने बहुत क्लियरली डिफाइन कर दिया, GST is a tax levied on supply of goods or services or both, except on supply of alcoholic liquor for human consumption. Alcoholic liquor for human consumption. तो इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, उन्होंने बोल दिया इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, तो ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। बोले देखो हमने कॉन्स्टिट्यूशन में लिख दिया है कि इसके ऊपर जीएसटी नहीं लेके आएँगे हम, इसका मतलब इस पे जीएसटी लेके आना है तो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना पड़ेगा। अब ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट का क्या था, let us try to understand this scenario. मान लो आप स्टेट की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव हो, मैं सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव हूँ, और मैं आपको कन्विंस करने आया हूँ कि हम जीएसटी लेकर आना चाहते हैं और हम सब जो है वो एक नेशन के डेवलपमेंट के ऑब्जेक्टिव के हिसाब से चाहते हैं। मतलब हम यहाँ पे पॉलिटिकल बायस नहीं, हम एक एक्चुअल नेशन के ऑब्जेक्टिव के हिसाब से सोचेंगे। तो आपको मैं एक प्रपोजल दूँगा और आपको सोच के मुझे बताना है क्या आप इसको एग्री करोगे कि नहीं। जैसे मान लो आपने क्या बोला कि हम जो है, हम जो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर, आपने पहले क्या बोला अल्कोहल लिकर हम जीएसटी नहीं चाहते, तो हमने बोल दिया ठीक है उसके ऊपर हम जीएसटी नहीं लेके आएँगे। फिर आप बोल रहे हो कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर हम अभी जीएसटी नहीं चाहते, बाद में लेके आएँगे, ओके बाद में सोचेंगे, अभी नहीं चाहते हम इसके ऊपर। तो फिर मैंने आपको एक प्रपोजल दिया, बोले ठीक है एक काम करते हैं, देखो हम कॉन्स्टिट्यूशन में ना अल्कोहल लिकर का तो हम एक्सक्लूजन कर ही देते, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को हम कॉन्स्टिट्यूशन में एक्सक्लूजन नहीं करते और एक्ट में भी नहीं करते, हम है ना एक्ट में, एक्ट में सिर्फ इतना लिख लेंगे और कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ इतना लिख लेंगे कि जीएसटी ये जो पाँच पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है उसके ऊपर अभी लेवी मत करो, जिस दिन जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा उस दिन से रिकमेंड, उस दिन से हम उसको लेवी करेंगे।
ठीक है, आप नहीं चाहते हो ना अभी करना तो अभी नहीं करेंगे। बस जिस दिन जीएसटी काउंसिल बोलेगा उस दिन हम उसको आ, उनके रिकमेंडेशन पे हम उसको नोटिफाई करके यहाँ पे एप्लीकेबल कर देंगे। तो मुझे बोलो, क्या आप इस बात को मान जाओगे? क्या आप इस बात को मान जाओगे? हमारा प्रपोजल ये, आपका आपका पॉइंट ये था कि अभी एज ऑफ नाउ हम इस पे जीएसटी नहीं जाते। किस पे? पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे। मैंने आपको ये बोला कि जिस दिन जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा बस उस दिन करेंगे, अभी नहीं कर रहे हम लोग बस। तो अभी आप ये ड्राफ्ट जो है इसको अप्रूव कर दो, जिस दिन जीएसटी काउंसिल बोलेगा तभी इस पे जीएसटी लेके आएंगे। देखो, आपका आंसर यस हो या नो कुछ भी, उसके पहले आपको ये जानना चाहिए कि सर जीएसटी काउंसिल होता क्या है। मान लो आपने यस बोल दिया, हाँ चलो ठीक है ठीक है एक्सेप्ट कर दे, बराबर, जिस दिन जीएसटी काउंसिल बोलेगा तभी। और जैसे आपने सब साइन वाइन किया और फिर अब मैं बोल रहा हूँ चलो ठीक है अभी कल से इस पे जीएसटी लगा देंगे, बोले अरे वो तो जीएसटी काउंसिल बोलेगा ना, मैं बोल रहा हूँ मैं ही जीएसटी काउंसिल हूँ, अब जो करना है कर लो। तो इसमें हम लोग को समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे जीएसटी काउंसिल जो है उसको समझते हैं, आर्टिकल 279 ए में कॉन्स्टिट्यूशन में उन्होंने जीएसटी काउंसिल को डिफाइन किया हुआ है। अब जीएसटी काउंसिल क्या होगा, तो ये जीएसटी काउंसिल का जब तक हम मीनिंग नहीं समझेंगे तब तो हमको समझेगा नहीं कि सर ये प्रपोजल को हम एक्सेप्ट कर सकते कि नहीं कर सकते, करेक्ट। तो जीएसटी काउंसिल का मीनिंग समझेंगे हम लोग। जीएसटी काउंसिल जो है, जीएसटी काउंसिल जो है वो उसका ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या होंगे वो भी समझेंगे हम लोग, ठीक है। अब उसके पहले, उसके पहले इस प्रपोजल को ध्यान में रखना, जीएसटी काउंसिल को ध्यान में रखना। उसके पहले अगर मैं आपको बोलूं what does India comprises of, India का पूरा डेफिनेशन नहीं पूछ रहा हूं मैं, इंडिया का डेफिनेशन पे भी हम जाएंगे, लेकिन India, what does India comprises of, या फिर और क्वेश्चन को मैं डायरेक्ट कर देता हूं, इंडिया में टोटल कितने स्टेट्स है, इंडिया में टोटल कितने स्टेट्स है? आई होप आपका आंसर 28 ही होगा। कौन से कौन से यूनियन टेरिटरीज है, कौन से कौन से यूनियन टेरिटरीज है? तो यूनियन टेरिटरीज है इंडिया में जम्मू एंड कश्मीर, पुडुचेरी, दिल्ली, थोड़ा इसको ऐसे यहाँ पे लेकर आते, शिफ्ट कर देते।
Dadra and Nagar Haveli, and Daman and Diu. ये अभी एक ही यूनियन टेरिटरी हो गया। 2020 में ये एक ही यूनियन टेरिटरी बन गए, जो पहले अलग-अलग हुआ करते थे, अब ये एक ही है। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, मोदी जी का फेवरेट, लक्षद्वीप हम सबका भी फेवरेट, चंडीगढ़, लद्दाख। हम जब जीएसटी में यूनियन टेरिटरी का डेफिनेशन देखेंगे तो यहाँ पे एक और पार्ट हम कुछ पढ़ेंगे। पहले तो अगर कोई आपको पूछे कितनी यूनियन टेरिटरीज होते हैं, टोटल 8 यूनियन टेरिटरीज होते हैं। कौन से कौन से होते हैं? जम्मू एंड कश्मीर, पुडुचेरी, दिल्ली, दादरा नगर हवेली, अंडमान निकोबार आइलैंड, लक्षद्वीप, चंडीगढ़, लद्दाख। तो ये 5 और ये 3, टोटल 8 यूनियन टेरिटरी होते हैं। अब यहाँ पे अगर इसकी बात करो आप, तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए, सर ये 8 है वो ठीक है, वो समझा, ये हमको ही मालूम था, इतना जनरल नॉलेज है हमको, आई होप दैट। तो आपने इसको अलग-अलग क्यों लिखा है? These are union territories with state legislature. These are union territories with state legislature. तो state legislature with state legislature मतलब क्या? इसका मतलब है कि ये यूनियन टेरिटरीज में इनके खुद के चीफ मिनिस्टर्स होंगे, इनके खुद के चीफ मिनिस्टर्स होंगे। ओके, तो यहाँ पे इन जगहों पे खुद के चीफ मिनिस्टर्स होंगे। तो जम्मू एंड कश्मीर में अभी एज ऑफ नाउ कोई चीफ मिनिस्टर नहीं है। पुडुचेरी में चीफ मिनिस्टर कौन है मुझे नहीं पता। दिल्ली में चीफ मिनिस्टर कहाँ है किसी को नहीं पता। तो इनमें चीफ मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है। अगेन मैं बोल रहा हूँ पॉलिटिकल जोक्स ऐसे ही सिर्फ हमारे पर्सनल एंटरटेनमेंट के लिए, उससे कोई ऑफेंड नहीं होना है। तो टोटल जीएसटी पर्पस के लिए 21 प्लस 3 31 स्टेट्स होंगे। सर, सर इंडिया में कितने स्टेट्स होते हैं? इंडिया में 28 स्टेट्स ही होते हैं। आपको अगर कोई पूछेगा इंडिया में कितने स्टेट्स होते हैं, आपको 28 स्टेट्स बोलना है, 31 नहीं बोलना है। और बोलना है तो बोलो, मेरा नाम मत बोलना, वो पीजे सर ने सिखाया, ऐसे नहीं। 28 स्टेट्स ही होते। फॉर जीएसटी पर्पस हम 31 स्टेट्स बोलेंगे। फॉर जीएसटी पर्पस हम 31 स्टेट्स बोलेंगे। जब भी, भी कोई प्रोविजन स्टेट के लिए एप्लीकेबल होगा वो जम्मू कश्मीर, पुडुचेरी और दिल्ली के लिए भी एप्लीकेबल होगा। वो जम्मू एंड कश्मीर, पुडुचेरी और दिल्ली, इन सब के लिए भी एप्लीकेबल होगा। जो प्रोविजंस यूनियन टेरिटरीज के लिए एप्लीकेबल होंगे वो दादरा नगर हवेली, दमन एंड दीव, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, लक्षद्वीप, चंडीगढ़, लद्दाख, इनके लिए एप्लीकेबल होंगे। तो जीएसटी पढ़ते समय हमारे लिए ये वाला लिस्ट जो है वो यूनियन टेरिटरीज का है, इसको आपको स्टेट ही मानना है। टोटल 28 प्लस 3 31 स्टेट्स वैसे हो जाएंगे। ओके, ये पॉइंट समझा सब लोग को? आप जब तक पता कर सकते हो कि पुडुचेरी में कौन चीफ मिनिस्टर है, ये सब नॉलेज होना चाहिए, थोड़ा बहुत खुद से पता करो। अब आर्टिकल 279 ए का कॉम्पोजिशन किस तरह से, जीएसटी काउंसिल जो है इसमें टोटल 33 मेंबर्स है। कितने मेंबर्स है? 33 मेंबर्स है, जिसमें से एक मेंबर चेयरपर्सन है, और ये चेयरपर्सन होगा कौन? Union finance minister. Union finance minister मतलब निर्मला सीतारमन जो अभी फाइनेंस मिनिस्टर है वो चेयरपर्सन। और एक मेंबर होगा यूनियन मिनिस्टर ऑफ टैक्सेशन, मतलब जो यूनियन टेरिटरीज के लिए जो टैक्सेशन मिनिस्टर है वो एक मेंबर होंगे। एंड बाकी के जो 31 मेंबर्स होंगे they will be representing each state, representing each state. Sir each state मतलब टोटल 28 स्टेट्स होते हैं, 28 होते हैं, लेकिन अभी अभी हमने बोला ना दिल्ली, पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर, दो दे आर यूनियन टेरिटरीज, उसको जीएसटी पर्पस के लिए स्टेट मानना है। तो 28 प्लस 3 वो सारे 31 में से एक ही मेंबर्स यहाँ पे आएंगे। यूनियन टेरिटरीज को रिप्रेजेंट करने के लिए एक मेंबर और इन सब के लिए एक चेयरपर्सन फाइनेंस मिनिस्टर। ये इसका कॉम्पोजिशन है, जिसमें इनके वोट्स का जो वेटेज है वो 1/3 होगा, जो यूनियन मिनिस्टर्स के जो वोट की वेटेज है 1/3 होंगे, और स्टेट का जो वोट का वेटेज है वो 2/3 होगा। Now if you are state representative, और अगर आपको ये मालूम पड़े अच्छा जीएसटी काउंसिल कॉम्पोजिशन में ही 33 में से 31 मेंबर स्टेट्स के है, तो मतलब स्टेट्स को ही मिलकर डिसाइड करना है कि कब पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर जीएसटी आएगा, तो डेफिनेटली आप एग्री करोगे, डेफिनेटली आप एग्री करोगे। इसलिए देखो अब तक पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे जीएसटी आया भी नहीं है, जीएसटी आके ऑलमोस्ट 7 साल हो गए, लेकिन अब तक पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जो है वो जीएसटी के ब्रैकेट में नहीं आए। सर आप बार बार पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स बोल रहे हो, आप 5 पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स भी आपने बोला, लेकिन कौन से पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है? These are petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, motor spirit मतलब क्या, which is commonly known as petrol, aviation turbine fuel, aviation turbine fuel मतलब जो प्लेन्स वगैरह में जो फ्यूल लगते हैं वो, and natural gas. Natural gas मतलब ऐसा ये वाला गैस नहीं, नेचुरल गैस मतलब जो नेचुरल जो रिसोर्स जो से हम एक्सप्लोर कर सकते हैं, एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, वो नेचुरल गैसेस। ओके, ये नेचुरल गैसेस। तो ये पांच ऐसे प्रोडक्ट है जिसके ऊपर अल्कोहल लिकर के अलावा ये पांच प्रोडक्ट्स के ऊपर भी जीएसटी अभी नहीं लग रहे, इसके ऊपर जीएसटी लगेंगे उस दिन से जब गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी on the recommendation of GST council. अब इन्होंने एक और पॉइंट यहाँ पे जीएसटी काउंसिल में उन्होंने एक और पॉइंट के बारे में डिस्कशन किया। तो पहले तो चलो एक और पॉइंट से अलावा पहले तो हम लोग ये समझ लेते हैं कि देखो ये प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, अब बची किसकी प्रॉब्लम, रेवेन्यू की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। चलो रेवेन्यू के बारे में बात करते हैं। रेवेन्यू में किस तरह से उन्होंने बात की, देखो उन्होंने बोला आपका एग्जिस्टिंग सिस्टम में कितना रेवेन्यू है, सौ रुपया। फिर बोला कि जीएसटी आ जाएगा तो कितना रेवेन्यू होगा, बोला एक सौ पंद्रह रुपया। बोला अच्छी बात है, एंजॉय करो, हम आपके खुशी में खुश हैं, एंजॉय करो, रेवेन्यू बढ़ रहा है आपका जीएसटी आने से, मस्त एंजॉय करो। लेकिन किसी और स्टेट को बोला आपका हंड्रेड रुपीज है रेवेन्यू, स्टेट बी को बोला जीएसटी आने के बाद कितना हो जाएगा, नाइन्टी टू, ओहो हो, आठ रुपए का शॉर्टेज। शॉर्टेज में भी हम आपके साथ, ये आठ रुपया हम आपको कॉम्पेंसेट कर देंगे, ये आठ रुपया हम आपको कॉम्पेंसेट कर देंगे, इसका हम आपको प्रॉमिस करते हैं। अब स्टेट गवर्नमेंट बोला देखो ऐसा सब मत, ये सब प्रॉमिस हम भी बहुत करते हैं, अभी आप प्रॉमिस कर दोगे बाद में बोलोगे अरे पैसा ही नहीं है, पैसा ही नहीं है, हम देंगे देंगे, बुक्स में दिखते जाएगा सिर्फ पेएबल पेएबल, पैसा सच में नहीं आएगा तो हमारा तो एडमिनिस्ट्रेशन में प्रॉब्लम हो जाएगा ना, हमको तो पैसे देने पड़ेंगे आगे, तो पैसे तो हम ऐसे तो विश्वास नहीं करेंगे। तो देखो हम विश्वास करो, हम है ना यहाँ पे आ, एक और टैक्स, मतलब जो सीजीएसटी है, S G S T, U T G S T है, आई जी एस टी है, इसके अलावा एक और टैक्स लेके आ जाएंगे कॉम्पेंसेशन वाला। ये क्या है? ये है GST compensation to state cess, GST compensation to state cess, ये वाला टैक्स एक और लेके आ जाएंगे और फिर इसमें से आपको कॉम्पेंसेशन दे देंगे। तो अगेन सर ये क्या बात हुई, मतलब इससे अच्छा तो जो टैक्सेस, मतलब जो गुड्स के ऊपर, ये सारे गुड्स पे लगते हैं, नहीं सारे गुड्स पे नहीं लगते, तो सर जो गुड्स पे जीएसटी कॉम्पेंसेशन स्टेट सेस लगाने वाले थे उसी पे रेट बढ़ा देते थे। और वैसे भी देखो हमको सिलेबस में रेट तो पढ़ना नहीं है, तो क्या फर्क पड़ता है, रेट बढ़ा देते थे उसमें अठारह परसेंट की जगह पे बीस परसेंट कलेक्ट कर लेते थे, अठारह परसेंट की जगह पे अट्ठाईस परसेंट कलेक्ट कर लेते थे, अट्ठाईस की जगह पे चालीस परसेंट कलेक्ट कर लेते थे। ये और एक ऐसा एडिशनल चीज़ बढ़ाने का, स्टूडेंट का सिलेबस बढ़ाने का क्या मतलब है? वैसे दो बातें मैं आपको बता दूं। पहली बात तो ये इंटर में तो हमारे सिलेबस में है नहीं, फाइनल में भी नहीं है। यस, जो बच्चे सी एस कर रहे हैं उनको ये पढ़ना पड़ता है, तो उनका तो सिलेबस का पार्ट बन गया ये। तो वो सोचेंगे कि ये हमारे लिए बर्डन क्यों बढ़ा है, इससे अच्छा आप टैक्स रेट बढ़ा देते थे। तो यहाँ पे पॉइंट को समझो, देखो ये सब टैक्स है, ये सब क्या है, टैक्स है। यहाँ पे हम टैक्सेस की बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं सेस। तो टैक्स और सेस में फर्क क्या होता है सर? देखो सेस का जो पैसा होता है ना, वो एक स्पेसिफिक फंड की तरह होता है, और जो टैक्स का जो पैसा होता है वो एक जनरल फंड की तरह होता है। ये जो टैक्स का पैसा है गवर्नमेंट किसी भी पर्पस के लिए यूज कर सकती है, गवर्नमेंट जो इस टैक्स के पैसे को किसी भी पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं। तो जब बजट बनता है तो बजट में जब गवर्नमेंट डिसाइड किया था हम इतना इतना पैसा यहाँ पे यहाँ पे एलोकेट करने वाले, तो हो सकता है साल भर में शायद वैसा हो ना, क्योंकि हो सकता है साल भर में कुछ अलग सिचुएशन आ जाए, कुछ अलग रिक्वायरमेंट आ जाए, तो कोई और बजट्स को कहीं और ज़्यादा यूटिलाइज करना पड़े, कोई नया रिक्वायरमेंट ही आ जाए जो पहले हमने सोचा ही नहीं था, वहां पे यूटिलाइज करना पड़े, या फिर जितना हमने रेवेन्यू सोचा था उतना कलेक्ट ही नहीं हुआ, तो ये सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो हम कहीं और उसको यूज करना चालू करते। लेकिन जो सेस का जो पैसा है वो आप किसी और पर्पस के लिए यूज ही नहीं कर सकते। जिस पर्पस के लिए आपको यूज करना है वो सेस के नाम में लिखा होता है, कॉम्पेंसेशन टू स्टेट, वो सेस के नाम में लिखा होगा कॉम्पेंसेशन टू स्टेट, तो ये यहां पे यूज होगा। तो गवर्नमेंट ने बोला हम ये वाला टैक्स इंपोज करेंगे ऑन सम गुड्स, जैसे कि कुछ सिन गुड्स वगैरह है, टोबैको वगैरह, उसके ऊपर सेस लगता है, लग्जरी गुड्स जो है उसके ऊपर सेस लगता है, तो हम वहां पे कलेक्ट करेंगे और हम आपको इसका रेवेन्यू जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करते रहेंगे। जो भी आपका शॉर्टफॉल है हम आपको बाई मंथली हर दो महीने में देते रहेंगे।
तो ये इसके ऊपर स्टेट गवर्नमेंट को भरोसा हो गया, चलो अलग से पैसा आएगा वो हमारे लिए रिजर्व रहेगा। लेकिन फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला इसको हम सिर्फ पाँच साल तक ही रखेंगे। कितना? सिर्फ पाँच साल तक ही रखेंगे। तो मतलब देखो हम सडनली हमारे टैक्स सिस्टम को शिफ्ट कर रहे हैं, तो हो सकता है कि आपको सौ का नाइन्टी टू हो जाए तो आपको प्रॉब्लम हो, लेकिन पाँच साल हम आपको टाइम दे रहे सो दैट आप जो एग्जिस्टिंग टैक्स सिस्टम हो जाएगा अभी जीएसटी, उसी में अपना जो बजट है वो बजट को आप फिट करना सीख जाओ। एंड आपके पास अगर कुछ शॉर्टफॉल होता है तो आप कुछ ऑल्टरनेटिव रेवेन्यू मॉडल आप प्लान करते रहो। हम आपको पांच साल का टाइम दे रहे हैं आप इंडिपेंडेंट होने के लिए, पांच साल तक हम आपको सपोर्ट करेंगे। सर पांच साल तक मतलब फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी टू को जीएसटी आया था, सॉरी फर्स्ट जुलाई सेवनटीन को जीएसटी आया था, प्लस पांच साल मतलब फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी टू, मतलब अब तक तो ये जा चुका होगा ना सर, अब तक तो ये जा चुका होगा। तो सर वो आपने अभी बोला था सीएस को वगैरह होगा, तो उनको भी क्यों होगा? सीएस के स्टूडेंट्स हम मेरे को क्वेश्चन पूछ रहे सर हमको क्यों होगा ये, है ना। तो यहाँ पे फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी टू तक ये सेस रखना था, लेकिन उसको उन्होंने एक्सटेंड कर दिया टिल 2026, उसको उन्होंने टिल 2026 तक एक्सटेंड कर लिया। अब 2026 तक वो इफेक्टिव रहेगा। अब देखते हैं 2026 के पहले उसको वापस से एक्सटेंड करते हैं क्या। तो अब यहाँ पे ये वाली प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई, ये जो सेकंड प्रॉब्लम थी हमारे रेवेन्यू की, ये भी सॉल्व हो गई। इसको कैसे सॉल्व किया? जीएसटी सेस के हिसाब से। अब जो जीएसटी काउंसिल है आर्टिकल 279 ए में, उन्होंने कुछ स्टेट्स को स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स बताया, कुछ स्टेट्स को स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स बताया। और कौन से कौन से स्टेट्स है वो? मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, हिमाचल प्रदेश, आसाम Jammu and Kashmir. ये 11 स्टेट्स थे जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है। मैं जब भी स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स लिखूंगा, मेरा लिखने का जो स्टेट्स का जो ऑर्डर होगा वो यही होगा। इधर गया, वो यही ऑर्डर होगा, इसी ऑर्डर में मैं लिखूंगा उसको हमेशा। क्यों इस ऑर्डर में लिखूंगा वो हम देखेंगे अभी, इसको समझेंगे बाद में। अब यहाँ पे ये जो 11 स्टेट्स है ये आर्टिकल 279 ए के हिसाब से स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है। जब हम कॉम्पोजिशन स्कीम पढ़ेंगे उसमें हम सिर्फ ये 8 स्टेट्स पढ़ेंगे। जब हम रजिस्ट्रेशन पढ़ेंगे तो उसमें हम सिर्फ ये 4 स्टेट्स पढ़ेंगे। ओके, और ये 11 स्टेट्स को कैसे याद रखना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, वैसे आपको याद होना चाहिए, ये सिर्फ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है और 3 जो है वो हिली स्टेट्स है, लेकिन फिर भी अगर हमको याद नहीं रहता है कौन से कौन से स्टेट्स है तो मैं उसका याद करने का आपको एक लॉजिक बताऊंगा। ओके, तो हम हमारे डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे इसके बाद वाले सेशन में। Till then bye, thank you.